पूरे विश्व को आरोग्य का वर्दान भारत से मिला है जिसका नाम है आयूवेद ये चिकित सा विज्ञान भारत में पांच हजार वर्षों से चला रहा है प्रियोजनम चास से स्वस्थस से स्वास्थय रक्षनम आतुरस से विकार प्रश्मनम चल अर्थात आयूर्वेद का उद्देश्य स्वस्थ लोगों की सेहत की रक्षा और बिमार व्यक्ति को निरोग बनाना है आयूर्वेद आयू और वेद शब्दों की संधी से बना है आयू का अर्थ है जीवन और वेद यानि ज्ञान मतलब जीवन का विज्ञान यही आयूर्वेद का सार है आयूर्वेद स्वस्थ जीवन शैली पर विशेश ध्यान देता है यहां उपचार के दोर पर आहार का बड़ा महत्व है इस प्राचीन ग्यान के अनुसार खाने में पोशक तत्वों की कमी या परिवर्तन से बीमारिया हो सकती है दुनिया में योग के बाद अब आयूर्वेद का भी चलन बढ़ रहा है योग के साथ साथ आयूर्वेद उपजार के कई संस्थान संसार में लोकप्रिय हो रहे है आयूर्वेद दुनिया की प्राचीनतम चिकित्सा प्रणालियों में से एक है इसे अथर्व वेद का उपवेद माला जाता है प्राचीन भारत के महान व्यद्य चरक की चरक सहीता और प्रख्यात शल्य चिकित्सक सुषूत लिखित सुषूत सहीता आयुर्वेद का आधार है। सुषूत को शल्य चिकित्सा यानि सरजरी का जनक माना जाता है। सुशुरुच सहिता में शल्य चिकित्सा को विस्तार से समझाया गया है। इस महान व्यद्य ने अनेक ओपरिशन प्रक्रियाओं की खोज के साथ कोस्मेटिक सरजरी में विशेश निपुनता ईशा पूर्व एक हजार ईश्वी में ही हसिल कर ली थी। आयुर्वेद के अनुसार मानव शरीर सहित ब्रह्मान में पाए जाने वाले सभी प्राणी पंच महा भूतों यानि आकाश, वाहियो, अगनी, जल और पित्वी से बने हैं। शरीर का विकास एवं पोशन भोजन पर निरभर है। भोजन भी इन पाँच तत्वों से बना होता है। आंतरिक और बाहर के कारक पंच महा भूतों के प्राकृतिक संतुलन को बिगार कर रोग को जन्व देती हैं। आयुर्वेद में उपचार समग्र रूप से किया जाता है। चिकित सक रोगी की शारीरिक विशेशताओं और मानसिक स्वभाव को साब्धानी से परक्ते हैं। उपचारों में कई परीक्षण भी शामिल हैं। जैसे की सामान्य शारीरिक परीक्षन, नाड़ी परीक्षन, मूत्र परीक्षन, मल परीक्षन, जीब और आँखों का परीक्षन, स्पर्ष वश्रवन सहित, त्वचा और कान का परीक्षन. बीमार मनुष्य को सिहत मंद बनाना ही आयुर्वेद का लक्षि रहा है। मैं लगवग एक साल से बाएं हाथ में दर्थ से परेशान था, जिसके लिए मैं आयरुवेद ट्रीट्मेंट के लिए यहां आया था और यहां आयरुवेद ट्रीट्मेंट के दोड़ा मुझे काफी आराम है। यहां रोगों का उपचार आठ विभागों के तहट किया जाता है शल्य यानि सरजरी, शालाक्य यानि नाक, कान और गला काय चिकिच्छा यानि जन्रल मेडिसन, भूत विद्या यानि मानसिक विकार, कोमार भित्य यानि बाल चिकिच्छा, अगद तंत्र यानि विश्विज्यान, रसायन यानि रेज्यूविनेटर, वाजीकरण यानि सुप्रजा पंच कर्म यानि पांच कर्म आयुरवेद की महत्पून चिकिच्छा विधी है इन पांच प्रक्रियाओं का प्रियोग शरीर को विशहले पदार्थों से मुक्त करने के लिए होता है वमन, विरेचन, बस्ति, रक्तमोक्षन और नस्यूद देश भर में फैले आयुरवेदिक अस्पटालों में अनीक जटिल रोगों का इलाज हो रहा है जलोका अवचारण यानि लीच थेरेपी के द्वारा यहां गंदे खून से होने वाली बीमारियां भी दूर की जाती है जैपूर, वारानसी और जामनगर में मुख्य आयुरवेदिक संस्थान है पूरे देश में आयुरवेद के डॉक्टरों की संख्या लगभग साड़े चार लाख है जो तक्रीबन 15,000 आउशधालियों और 2400 से भी अधिक अस्पतालों में रोगियों का सस्ता, सुलब और भरोसे मंद उपचार कर रहे है आयुरवेद में जिन साधनों से रोगों का उपचार किया जाता है, उन्हें आउशध कहते है ये दो प्रकार के होते हैं, आद्रव्यभूत और द्रव्यभूत आद्रव्यभूत आउशध में किसी द्रव्य का इस्तेमाल नहीं होता जैसे उपवास, विश्राम, सोना, जागना, टहलना और व्यायाम वहीं द्रव्यभूत आउशध धातूं और कुदरती जड़ी बूटियों से बनाया जाता है प्रकृती में तमाम जड़ी बूटियों का भंडार है जिन में से करीब 12,000 पौधे, फूल, फल, पेड, जड, छाल और बीज का इस्तेमाल आयुर्वेदिक दवाईयां बनाने के लिए किया जा रहा है प्रकृती के इस अनमूल भंडार का अलप प्रियोग औसत के तौर पर हो रहा है अनेक जड़ी बूटियों पर शोध चल रहा है तमाम सरकारी और गेर सरकारी संस्थान इस काम में लगे हुए है विश्वस्तरिय औशधी का निर्मान देश भर में फैली हजारों दवा कमपनियों में किया जा रहा है इनके मानकों और गुणवत्ता पर कड़ी नजर रखी जाती है प्रधान मंतरी श्री नुरेंदर मोदी के कुशल नेत्रित में सरकार प्राजीन ग्यान और विज्ञान का पर्चम लहराने के लिए जोर शोर से लगी हुए है यान उनको नए सिरे से समझाने क्या वशक्ता नहीं है हमारे देश में कभी ग्लोबली आविर्वेट को विश्व समू के सामने ले जाये जा सकता है विश्व समू को इसी एक शत्र के नीचे लाया जा सकता है भले शुरुवात 12-15-20 देशों से होगी माननीय प्रधान मंत्री का इस पुरातन चिकित्सा पधती पर पूरा भरोसा है स्वास्थिर एवं परिवार कल्यान मंत्रालय भारत सरकार के आयुष विभाग ने भारतीय चिकित्सा पधती के विकास में अहम योगदान किया है भारत सरकार ने आयूश सेवाओं के बेहतर उपयोग के लिए राश्चिय आयूश मिशन की शुरुआत को मन्जूरी दी है विभाग आयूर्वेद के शेक्षिक विस्तार, औशदों के गुणवत्ता नियंत्रन, मानकी करण, अनुसंधान और विकास के साथ ही इसके बारे में जागरूपता पहलाने में प्रयासरत है I'm Satomi from Japan, I'm a first path student of this college and I'm learning Ayurveda because in Japan there is a few doctors of Ayurveda so I want to be a practitioner आयूश, बहितर गुणवत्ता वाली Ayurveda, सिध्धा, युनानी और होमियोपैथी की दवाईं उपलप्ट करा रहा है Ayurveda को जन जन तक पहुचाने के लिए सरकार ने अनेक कदम उठाने की घोशना की है जैसे की अखिल भारतिय आयूर्वेद संस्थान सरीता विहार नई दिल्ली में निर्माना थीन है अखिल भारतिय आयूर्विज्ञान संस्थान यानि एम्स के खुलने वाले हर संस्थान में आयूश की शाका खोली जाएगी उन्नत शिक्षन संस्थानों की संख्या में बढ़ोत्री से आयूर्वेदिक शिक्षा में सुधार होगा आयूर्वेदिक अस्पतालों और औशधालियों की संख्या में वृद्धी से ये सेवाएं ज्यादा लोगों तक पहुँचेंगी दवाओं की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी आयुर्वेदिक दवा प्रणालियों के लिए उच्च गुनवत्ता वाले कच्चे माल मोहिया कराई जाएगे बांगला देश के साथ पारंपरिक चिकित्सा के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझोता हो चुका है तीन अन्य सार्क देशों, श्री लंका, नेपाल और भूटान सहित, इंडोनेशिया, थाइलेंड वा अन्य कई देशों के साथ पारंपरिक चिकित्सा के क्षेत्र में सहयोग के लिए कदम बढ़ चुके हैं सेहत और ओशथी विज्ञान में आयुर्वेट चिकित्सा पध्धती का इस्तिमाल सदियों से होता आ रहा है ये देश के शेहरी और ग्रामीन परिवारों में आसानी से उप्योग में लाई जा सकने वाली, सर्वसुलब और कम खर्च वाली चिकित्सा पध्धती है पूरी दुनिया सहित, पश्चिमी देशों खास कर योरोप और अमेरिका ने इसके महत्व को समझा है यहां आयुर्वेट का प्रचलन बढ़ता जा रहा है ये भारत के लिए गर्व की बात है आयुर्असमिन विद्यते अनेनवा, आयुर्विंदती त्य आयुर्वेदा चरक सहिता के अनुसार, जिसके द्वारा जीवन का ज्ञान प्राप्थ हो उसे कहते हैं आयुर्वेद